हेलो बच्चो आज हम आपका लेबरेटरी थर्मोमेटर का डाइग्राम देखेंगे लेबरेटरी थर्मोमेटर में आपका बल्ब होता है एक एंड में बल्ब में मरकरी होता है और ये आपका ग्लास ट्यूब से बना होता है और जिसमें mercury का level raise होता है वो है आपका capillary tube इसमें जो आपका temperature का जो range होता है वो होता है minus 10 degree centigrade to 110 degree centigrade यह जो laboratory thermometer होता है जैसा कि इसका नाम है यह आपका use किया जाता है laboratories में या आपका कोई भी scientific purpose के लिए और इसका जो range होता है वो होता है minus 10 degree centigrade to 110 degree centigrade इसका मतलब यह clinical thermometer से इसका range काफी जादा है अब हम difference देखेंगे कि जो clinical thermometer है और आपका laboratory thermometer है उसमें क्या difference है तो जो clinical thermometer होता है वो normal body temperature को हम आपने के use में आता है it is used to measure the body temperature और जो आपका laboratory thermometer होता है वो आपका जो आपके laboratory में जो test होते हैं जो solutions होते हैं उसके temperature को measure करने के काम में आता है अब जो clinical thermometer है वो उसका जो range होता है temperature का वो होता है 35 degree centigrade to 42 degree centigrade और अगर आप इसको Fahrenheit में देखें तो 94 degree Fahrenheit to 108 degree Fahrenheit जबकि जो आपका laboratory thermometer होता है उसका range होता है minus 10 degree centigrade to 110 degree centigrade जो कि आपका clinical thermometer से बहुत जादा है अब third point में जो आपका clinical thermometer होता है उसमें एक kink present होता है ठीक है जो आपका bulb है उसके पास आपका एक kink present होता है और kink का जो function होता है वो यह है कि वो जो mercury level जो raise होता है उसको अपने आप गिरने नहीं देता पर जब आप laboratory thermometer की बात करेंगे तो उसमें जो kink है वो present नहीं होता जिससे क्या होता है कि mercury का जो level है वो अपने आप नीचे गिर जाता है clinical thermometer में जब भी आप use करेंगे clinical thermometer को उसमें jerks की ज़रूरत होती है इसका मतलब उसको जटकना पड़ता है हर use के बाद पर laboratory thermometer में आपका jerk की या जटकने की आपको ज़रूरत नहीं होती क्योंकि जो mercury का level है वो अपने आप गिर जाता है चीक है now last point of clinical thermometer is जो है आपका temperature अगर आप जो clinical thermometer यूज कर रहे हैं तो जैसे आप इसको अपने tongue के नीचे रखते हैं तो आप इसको remove करके भी आप उसका temperature का measure है वो कर सकते हैं ले सकते हैं आप temperature का measure चीक है मतलब इसको जो है tongue में रखके ही आप measure नहीं कर सकते हैं मतलब आप tongue के नीचे से आप इसको निकाल के बाहर फिर आप measure कर सकते हैं तो इसका मतलब क्या हूँ है temperature can be read after removing it from the source जो source है उससे आप remove करके भी temperature को read कर सकते हैं पर laboratory thermometer में जब आप read करेंगे तो वो source के contact में होना चाहिए जैसे for example अगर आपको water का temperature देखना है तो आपको आप जब laboratory thermometer को water में dip करेंगे तो आपको dip करते हुए ही आपको उसका temperature लेना है अगर आप उसको water से बहार निकाल देंगे तो वो temperature गलत दिखाएगा ठीक है वो जो temperature है वो गलत है तो जो आपका laboratory thermometer में जो है आपका जो temperature है वो आपका source के contact में ही रहना चाहिए ठीक है I mean जो आप temperature तभी ले सकते हैं जब आपका जो thermometer है वो source के contact में ही है ओके तो इस इस आल पर टोड़े थैंक यू